हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers पर। तो आज एक बहुत इंपॉर्टेंट सुनवाई जो है supreme court में लगी थी, कौशिक दास वर्सेस वेस्ट बंगाल, जिसकी सुनवाई कंप्लीट हो चुकी है और जो सुनवाई है वो बिल्कुल भी nios deled के फेवर में नहीं है। और कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि nios deled का जो केस supreme court में कौशिक दास वर्सेस वेस्ट बंगाल था, उस केस को डिसमिस कर दिया गया है। अभी तक जो हम हमें जो इसकी अपडेट मिली है, फिलहाल पूरा मामला क्या है उन सभी चीज़ों पर हम बात करेंगे, आगे क्या हो सकता है उस पर भी हम लोग बात करेंगे। लेकिन अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आपको nios deled से संबंधित सारी इंफॉर्मेशन आपको बिल्कुल सही तरीके से जरूर मिले। फिलहाल हम बात करेंगे supreme court में एक बहुत इंपॉर्टेंट सुनवाई की, जो की थी कौशिक दास वर्सेस वेस्ट बंगाल, जिस केस को डिसमिस कर दिया गया है। फिलहाल डिसमिस इसलिए किया गया है क्योंकि जज साहब ने यह कहा कि अगर आप nios deled को लेकर के वेस्ट बंगाल का आप मामला लेकर आए हैं तो आप पहले इसको हाई कोर्ट में लेकर जाइए, क्योंकि supreme court में डायरेक्टली केस नहीं आ सकता है। इन्होंने कहा कि किस कोई राज्य सरकार यानी कुछ अपोज करती है, आप हाई कोर्ट जाते हैं, हाई कोर्ट से आपको निराशा मिलती है या कुछ भी चीजें हैं, तब आप supreme court में लेकर आइए। लेकिन आपने इस केस को डायरेक्टली आप supreme court में लेकर आए हैं, इस वजह से जो है थोड़ा सा यहां पर दिक्कतें हुई। कुछ रेगुलेशन को लेकर के भी जो जज साहिबा थी वो भी जो है थोड़ा सा यहां पर अपसेट भी दिखी nios deled को लेकर के। तो फिलहाल इस केस को जो है डिसमिस कर दिया गया है, लेकिन इसमें आपको ज्यादा डरने की बात नहीं है। उन्होंने ये कहा है कि आप पहले इस केस को हाई कोर्ट लेकर जाएं। तो ये जो कौशिक दास वाला जो मामला है, अगर आज की हम जजमेंट की बात करें तो ये मामला अब पहले हाई कोर्ट में जाता हुआ दिख रहा है और अब ये मामला जो है पहले हाई कोर्ट में जाएगा, उसके बाद जो है इसमें कुछ और चीजें देखने को मिल सकेंगी। फिलहाल nios deled का भविष्य क्या है, तो भाई जाहिर सी बात है nios deled का जो भविष्य है वो बिल्कुल अंधकारमय है। भाई आपके आपको जो शिक्षक भर्ती से बाहर किया गया है तो आपके लिए कोई बुरी अपडेट नहीं है, आपको तो शामिल होना है, आप ऑलरेडी बाहर हो, ये बात तो सही है। तो ऐसे में अभी दो केस जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगे हुए हैं supreme court में, एक जो रिट पिटीशन पप्पू जी के द्वारा जो डाली गई है वो, और एक रिव्यू पिटीशन नंदन सिंह बोरा वाली, ये दो सुनवाई बहुत ज्यादा अहम हो जाती है nios deled को लेकर के। तो फिलहाल हम लोग इस पर तो बात करेंगे ही, जो आपके नए केस फ्रेश केस हुए हैं। फिलहाल इस पर तो यही अभी का जो जजमेंट है वो यही आया है कि इस केस को जो है डिसमिस कर दिया गया है। बाकी अगर कोई इन्फॉर्मेशन हमको मिलती है nios deled को लेकर के तो मैं अपने चैनल के माध्यम से आपको जरूर बताऊंगा, तो आप लोग चैनल पर जरूर बने रहिए। और हाँ, निराश आपको नहीं होना है और निराश होकर भी कुछ हाथ लगना नहीं है, आपको लड़ना ही है कोर्ट से और जीत भी आपको कोर्ट से ही मिलेगी, कोई क्योंकि और कोई आपको शामिल करवा नहीं सकता है। गजट के माध्यम से या फिर supreme court के माध्यम से ही आप लोगों को जीत मिल सकती है। जो अपडेट है वही अपडेट मैं यहां पर दे रहा हूं और अपडेट यही निकल कर आ रही, Kaushik Das versus West of Bengal वाला जो केस था उसको डिसमिस कर दिया गया है और ये बताया गया कि पहले आप इस केस को हाई कोर्ट लेकर जाइए, उसके बाद ही इस पर कुछ चीजें हो सकती हैं। तो ये रही आज की अपडेट, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और हाँ, nios deled की पल पल की अपडेट के लिए आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।